आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे anti tank guided missile की। आप देख सकते हैं ना, ये देखिए टैंक से निकली missile. हालांकि ये टैंक को ही खत्म करने के लिए होती है। anti tank guided missiles क्या है, अभी टेस्ट किया भारत ने laser guided missile का, जो कि एंटी टैंक missiles हैं। तो इसीलिए मैं ये लेक्चर आपको समझा रहा हूं। और ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है देखेंगे, इंपॉर्टेंट लेक्चर होगा। ट्विटर और इंस्टा दोनों पे ही आ गया हूं रात आठ से दस बजे तक। आप मुझसे सवाल पूछे, कोशिश करिए कि आप इंस्टा पे पूछें, है ना, ट्विटर पे भी। लेकिन देखिए क्या होता है ना कि कभी कभी मेरे पास वक्त नहीं रहता तो मैं रिकॉर्डेड मैसेज भेज देता हूँ। तो आप अगर इंस्टा पे पूछेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप अवेल कर सकते हैं। सबसे पहले हम anti tank guided missile की बात कर लेते हैं। Anti tank guided missile, anti tank missile, anti tank guided weapon या एंटी आर्मर गाइडेड वेपन, हर नाम से इसको जाना जाता है। अभी भारत ने laser guided version of the anti tank guided missile इसको टेस्ट कर लिया है, डीआरडीओ ने किया है ये। और अभी तो ये शुरुआत है, आगे और भी वैलिडेशन टेस्ट होंगे। नाम क्या है अभी तक पता नहीं चला है। हमारे लिए बहुत उपलब्धि है, पिछले एक महीने में दस से ज्यादा missiles के हमने टेस्ट किए, बहुत अच्छी बात है। हम आपको अपनी डिफेंस को देखिए, भारत हमेशा नो फर्स्ट यूज पे जाता है कि हम पहले तो हमला करने वाले हैं नहीं, लेकिन अगर तुमने हमला किया तो तुमको छोड़ेंगे भी नहीं। और आपको पता ही कि हमको हमेशा two front war, two front पे तो तैयार रहना ही है। इधर चाइना है, इधर पाकिस्तान है, टू फ्रंट वॉर पे मैं बहुत जल्द लेक्चर ले आऊंगा। अभी थोड़ा सा वक्त की कमी है इसलिए मैं नहीं ला पा रहा हूं, लेकिन इस हफ्ते मैं पक्का ले आऊंगा। तो दोनों तरफ से तैयार रहना है, तो इसलिए हमको अपनी डिफेंस बढ़ानी है। हम ऑफेंसिव नहीं, हम डिफेंसिव हैं, ठीक है। और ये ठीक भी है, क्योंकि एक तरीके से आपको दुनिया को नहीं बताना है कि हम हमला करने वाले हैं। तो भारत बहुत बढ़िया तरीके से चलता है, हम बहुत अच्छे तरीके से चलते हैं। तो अब उसमें anti tank guided missile, laser guided version of the anti tank missile जो है, ये बहुत ज्यादा काम आने वाली है। तो अब आप समझ लीजिए कि anti tank missile होती क्या है। वर्ल्ड वॉर वन से आ रही है ये, वर्ल्ड वॉर टू में इसका यूज बहुत जबरदस्त तरीके से हुआ। जर्मनी ने anti tank missile जो है वो बनाई थी, और उसके बाद फिर आपको पता ही है कि जर्मनी के पास वेपन्स इतने तगड़े तगड़े थे कि हिटलर जो है उसने इतने मॉडर्नाइज्ड वेपन बनवा दिए। उसका एक रीजन ये भी है ना कि जर्मनी हमेशा से इंटेलेक्चुअल हब रहा है, वहां पे कमाल की यूनिवर्सिटी रही है, अल्बर्ट आइंस्टीन भी वहीं से आते हैं। तो एक तरीके से जर्मनी जो है बहुत इंटेलेक्चुअल, वहां की बर्लिन यूनिवर्सिटी, लीप्जिग यूनिवर्सिटी, बड़े बड़े साइंटिस्ट वहां से पढ़े हुए। तो वहां से फिर डेवलपमेंट शुरू हुआ मॉडर्नाइज्ड वेपन्स का, और जर्मनी ने इसको बनाना शुरू किया। और उसके बाद फिर 1945 से लेकर 1990 तक कोल्ड वॉर एरा, उसमें तो इतनी सारी missile और उसमें anti tank guided missile भी शामिल थी। यही anti tank guided missile जो है ये हम देखते हैं अमेरिका ने इधर मुजाहिदीन को दी, है ना। तो ये सब हुआ। अब उसके बाद फिर 1991 जब कोल्ड वॉर खत्म हुआ, यूनिपोलर वर्ल्ड, तो ये थोड़ा सा इसका आंकड़ा कम हुआ, लेकिन अभी भी सारे देशों के पास 130 से ज्यादा देशों के पास एंटी टैंक missiles हैं। भारत के पास भी है, भारत के पास नाग है, थर्ड जनरेशन नाग missile है। पहले आप समझ लीजिए कि anti tank guided missile होती क्या है। ये बेसिकली टैंक को खत्म करने के लिए काम आती है। टैंक हो गया या कोई भी हेविली आर्म्ड व्हीकल हो गया, उसको खत्म करने के लिए काम आती है। इसको आप शोल्डर से भी, आपने मूवीज में देखा होगा ना कि एक सिपाही जो है वो अपने कंधे पे ये missile दागता है, वो anti tank missile ही होती है। इसको आप आराम से कंधे पे रख के भी दाग सकते हैं। वेपन्स की जरूरत होती है, लेकिन भारत ने 2019 में M P A T G M man portable anti tank missile का टेस्ट किया। वैसे भारत के पास नाग है, नाग हमारे पास नाग है, और नाग थर्ड जनरेशन का हमने टेस्ट किया हुआ है, और नाग के बहुत सारे वेरिएंट्स हैं। ये anti tank missile है। देखिए होता क्या है ना कि इन anti tank missile को इनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए मशीनरी लगती है। हमारे पास जो नाग है उसके वेरिएंट्स क्या है? सबसे पहले हेलेना। हेलेना मतलब हेलीकॉप्टर लॉन्च्ड नाग। आप इस anti tank missile को, जैसे मान लो हेलीकॉप्टर ऊपर से जा रहा है, नीचे टैंक है, टैंक को खत्म करना है तो आप इस हेलीकॉप्टर से, जैसे हेलीकॉप्टर ऊपर से जा रहा है, आपने missile दागी, नीचे टैंक है, खत्म। एक वेरिएंट है हमारा हेलेना। दूसरा वेरिएंट है हमारा लैंड वर्जन। लैंड वर्जन यही वाला, ये देखिए, यही जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी ना, ये है लैंड वर्जन। यहां पे आप माउंट कर दीजिए, ठीक है, और यहां से आप missile दागिए। अब बैटल में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इन्फेंट्री होती है हमारी, और इन्फेंट्री में टैंक का जबरदस्त यूज होता है। हमारी आर्मी ही तो जमीनी युद्ध बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना, नेवी और एयरफोर्स तो आपको असिस्ट करेंगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जमीन पे तो भाई आर्मी ही लड़ती है। अब आर्मी जब लड़ रही है, जमीन युद्ध हो रहा है, तो उसमें टैंक बहुत इंपॉर्टेंट। और ये अब नए तरीके के टैंक आ गए हैं। ये टैंक में अब आजकल जो टैंक आ गए हैं उसमें इतना गजब आर्मर लगा दिया है कि anti tank missile से खत्म होते ही नहीं। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती है वैसे वैसे लोग, जो देश है वो एडवांस होते जाते हैं और उनकी वेपनरी भी एडवांस होती जाती है। तो अगर अब आप anti tank missile से मारेंगे तो बहुत सारे टैंक्स ऐसे हैं जिनको कुछ होगा ही नहीं। उनका कवच, उनका जो आउटर सरफेस है वो इतना तगड़ा बना दिया है। तो इसीलिए अब इसको और ज्यादा एडवांस करने की जरूरत है और अब भारत इस पे काफी ज्यादा काम कर रहा है। पिछले साल हमने M P A T G M man portable, अब इसके लिए मशीनरी लगती थी, लेकिन अब इसको ट्राईपॉड से ही, ऐसे होता है ना ट्राईपॉड, ये इधर से इस तरीके से, ठीक है, और यहां पे ये वेपन होता है और ये missile यहां से निकलती है, तो आसानी से इसको आप दाग सकते हैं। ये 2019 में पिछले साल ही टेस्ट किया भारत ने और ये भी डीआरडीओ ने ही बनाया, ठीक है। और अभी हमने लेजर गाइडेड ATGM का टेस्ट कर लिया। अब इसकी रेंज जो है, रेंज लिमिट कितनी है? डेढ़ से पांच किलोमीटर। डेढ़ से पांच किलोमीटर में ही खत्म। टैंक पांच किलोमीटर से ज्यादा भैया पैदल, मतलब इन्फेंट्री का अगर युद्ध होगा ना हो, वैसे कभी ना हो, लेकिन अगर युद्ध होता है तो पांच किलोमीटर के ही अंदर अंदर सेना होती है, टैंक तैनात होते हैं। तो पांच किलोमीटर की इसकी रेंज है, जो कि जबरदस्त रेंज है। क्या करती है ये? लॉक करती है, टारगेट को ट्रैक करती है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है, लेजर का यूज हो रहा है, आप समझ रहे हैं। ये टैंक है, ये टैंक है, बहुत ही घटिया टैंक बनाया हुआ है। यहां से आपने missile मारी और ये देखिए ये लेजर, सबसे पहले तो ये लेजर गाइडेड है ना, तो लेजर निकलेगी, ठीक है, और जहां लेजर जाएगी वहां ये missile इसी को गाइड करेगी। लेजर एक पटरी की तरह काम करती है और ये missile ट्रेन की तरह, तो जहां लेजर जाएगी इसी को, laser guided है ना, तो इसी को फॉलो करते हुए ये टारगेट को खत्म कर देगी। अब ये missile जो है ये tandem high explosive anti tank warhead को यूज करता है। अब ये टैंडम क्या है, इस टर्म को आप समझ लीजिए। टैंडम का मतलब ये है कि missile का एक से ज्यादा डेटोनेशन है, एक बार डेटोनेट नहीं होगा, एक से ज्यादा डेटोनेशन है। मैंने अभी आपको बताया ना कि बहुत सारे टैंक जो हैं उनके प्रोटेक्टिव आर्मर्स हैं, उनका जो कवच होता है वो इतना स्ट्रांग होता है कि आप एक बार मारेंगे कुछ नहीं होगा। तो इसीलिए आपको इस आर्मर को भेदना पड़ेगा, पेनिट्रेट करना पड़ेगा, ताकि पूरा टैंक खत्म हो जाए। युद्ध हो रहा है, टैंक आ गया सामने, दागी आपने missile, कुछ हुआ ही नहीं, तालियां बजानी आपने शुरू कर दी लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब आर्मी का यहां पे मूड खराब, तो आप क्या करेंगे, आप डेटोनेशन, एक से ज्यादा डेटोनेशन करेंगे ताकि अंदर तक जाए, पूरा कवच को एकदम पेनिट्रेट करते हुए सीधा टैंक को खत्म करे। तो यह है आपका टैंडम, जिसके वो missile जो एक से ज्यादा डेटोनेशन यूज करती है। तो इस missile के पास ये कैपेबिलिटी है कि आर्मर को चीरते हुए निकले। ये क्या बात है।
किसको इसने बनाया है? आपको पता ही है डीआरडीओ की बहुत सारी लैब्स हैं, फैसिलिटीज हैं। तो ये लेजर गाइडेड ATGM जो है ये दो पुणे बेस्ड फैसिलिटीज ने जो डीआरडीओ की है उन्होंने बनाया है। Armament research and development establishment ARDE और HEMRL high energy material research laboratory in association with instrument research and development establishment जो कि देहरादून में है। अब इनका इंपॉर्टेंस क्या है? देखो अभी हमारा जो मेन बैटल टैंक जिनको एमबीटी बोला जाता है, मेन बैटल टैंक हमारा कौन सा है? अर्जुन। तो हमारा जो मेन बैटल टैंक है अर्जुन, वहां पे इसको इंटीग्रेट किया जाएगा और अभी बहुत सारे टेस्ट होंगे, अदर फ्लाइट पैरामीटर्स को जांचा जाएगा कि बिल्कुल सब कुछ बढ़िया है ना। बहुत सारे वैलिडेशन टेस्ट होते हैं कि ऐसा ना हो कि जब फील्ड में इसकी यूज की बारी आए तो काम ही ना करे, तो इसीलिए टेस्ट जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी भी है। इंपॉर्टेंस क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट तो यही चीज है कि भैया इनका इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस यही होता है कि मॉडर्न डे वॉरफेयर टेक्निक में ये बहुत ज्यादा काम आते हैं। जैसे अभी एलएसी पे टेंशन चल रही है और वहां पे टैंक तैनात हो गए थे, हैं भी अभी। तो चाइना के पास ऐसे टैंक है जिनका आर्मर बहुत तगड़ा है, बहुत मुश्किल है उनके टैंक्स को मारना। तो अगर आप उसी हिसाब से अपनी वेपनरी को डेवलप नहीं करेंगे तो तो फिर आप जीत नहीं सकते। और टैंक बैटल्स इन्फेंट्री में जो जमीनी लड़ाई होती है, जब आर्मी लड़ती है तो सबसे इंपॉर्टेंट उसमें टैंक्स होते हैं। टैंक जो है वो युद्ध का नतीजा जो है वो बदल देते हैं। और टैंक पांच किलोमीटर के ही रेंज होती है उनकी, इतने ही अंदर जो है वो लड़ाई की जाती है, इसीलिए इसकी रेंज इतनी रखी गई है। Laser guided anti tank missile की रेंज इतनी ही रखी गई है कि पांच किलोमीटर के अंदर अंदर कोई भी टैंक को लेजर से गाइड करेंगे खत्म हो जाएगा वो। ऑब्जेक्टिव क्या है? इससे पहले हमको टैंक खत्म करे उसको खत्म कर दो। टैंक को टाइम लगता है टारगेट हिट करने में, टैंक जो है वो भी कैलकुलेट करता है। अब होता होगा क्या कि जैसे ही टैंक टाइम लेना शुरू करेगा, टारगेट को वो लॉक करेगा, उससे पहले आप missile से टैंक को उड़ा दो। फिर ये अभी मैंने आपको बताया कि मेन बैटल टैंक अर्जुन से इसको इसको इंटीग्रेट किया जाएगा और अर्जुन से हम टैंक से इसको लॉन्च कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात है। टैंक में ही missile लगी हुई है, टैंक से ही आप इसको लॉन्च कर सकते हैं। ना आपको इंसानों की जरूरत है, ना हेलीकॉप्टर की जरूरत है। तो यही इसका की फीचर है। और missile के पास यह भी कैपेबिलिटी है कि अगर ये लाइन ऑफ साइट पे नहीं भी हो, लाइन ऑफ साइट पे होना चाहिए ना, लाइन ऑफ साइट पे नहीं हो, जहां पे आपको मारना है, मान लो यहां पे खड़ा हुआ है कोई टारगेट और आप यहां से फायर कर रहे हैं, तो ये आपकी लाइन ऑफ साइट है। लेकिन अगर ये टारगेट जो है वो इधर चला गया, इधर चला गया, इधर चला गया, तो लाइन ऑफ साइट पे आपके पीछे चला गया तो लाइन ऑफ साइट से गया ये, आप उसको मार ही नहीं पाओगे। तो ये अगर लाइन ऑफ साइट पे नहीं भी होगा तब भी लेजर से गाइड करके जहां पे होगा वहां उड़ा देंगे। ऐसा है, गजब की कैपेबिलिटी है।
ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। तो भाई जैसे आर्मी टेस्ट करती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा, और हमारे लिए बहुत गर्व की बात है, सुरक्षित होंगे हम। हालांकि देखिए वेपन्स जो हथियार कोई बहुत अच्छी बात नहीं होती है, दुनिया भर में अमेरिका और रशिया इतने सारे हथियार बनाते जा रहे हैं, लेकिन दोस्तों ये सबको समझना होगा। भारत तो समझ ही रहा है ना, वो तो बोल ही रहा है कि भैया हम तो एनपीटी साइन करने के लिए तैयार है, बदले में आप जो है वो अपने न्यूक्लियर वेपन्स खत्म कर दो। लेकिन देश जब ऐसा नहीं कर रहे हैं तो हम कैसे कर दें, हमको भी सुरक्षित रहना पड़ेगा। और वैसे भी भारत की आर्मी दुनिया की सबसे ताकतवर आर्मी है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइन।